जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Exercise Sahyog Kaijin 2024 की शुरुआत हो चुकी है, जिसको हमारे इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा कंडक्ट किया गया है। तो इसमें कौन से दो देश इन्वॉल्व हैं और इस एक्सरसाइज की एम, ऑब्जेक्टिव और स्पेसिफिकेशंस क्या-क्या हैं, इसको हम आज के इस क्लास में कवर करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत और Japan के संबंध काफी प्राचीन हैं, दोनों ही विश्व की सबसे पुरानी सिविलाइजेशन भी हैं और अपने सहयोग को ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में ये आगे बढ़ा रही हैं। इस कारण से एक्सरसाइज Sahyog Kaijin 2024 भारत के इंडियन कोस्ट गार्ड और Japan की सेल्फ डिफेंस फोर्सेस के बीच में जो है अभी कंडक्ट किया गया है, जहां पर ये एक्सरसाइज भारत और Japan के बीच में आपके कोस्ट ऑफ Chennai की तरफ कंडक्ट की गई है और भारतीय तटरक्षक बल उसमें इन्वॉल्व रही थी। और ये एक्सरसाइज की बात करें तो अगर हम मैरीटाइम बाउंड्री की बात करें तो इसको मेनली हमारे Bay of Bengal यानी कि बंगाल की खाड़ी में आपका कंडक्ट किया गया है, जिसमें भारतीय तटरक्षक बल की शिप ICGS शौर्य और Japan कोस्ट गार्ड की शिप आपकी याशिमा ने पार्टिसिपेट किया। ये दोनों ही शिप काफी एडवांस इक्विपमेंट के साथ आपकी मौजूद थी और इनको एक टास्क दिया गया था कि अगर दो आपके एक सिचुएशन इनके लिए बनाई गई थी कि दो वेसल जो है अगर टकरा जाती हैं, उनसे ऑयल आपका स्प्लिट होता है तो किस प्रकार से आप उसको रेस्क्यू करेंगे और अपने मैरीटाइम एनवायरनमेंट को कैसे सिक्योर करेंगे। तो उसमें एक एमटी मत्स्य दृष्टि और एमवी अन्वेषिका इसमें आपकी इन्वॉल्व थी, जिनका एक कोलिजन आपका करवाया गया और इसके बाद Japan की कोस्ट गार्ड और भारत की कोस्ट गार्ड ने जो है उस आपके ऑपरेशन को सही तरीके से निभाया, जो कि काफी बेहतरीन था। और इसमें टोटल आपके 9 शिप्स और 6 एयरक्राफ्ट आपके शामिल थे, जो कि ईस्टर्न रीजन में इन्होंने पार्टिसिपेट किया। साथ ही साथ इनके द्वारा सर्च, रेस्क्यू, पोल्यूशन रिस्पांस और फायर फाइटिंग जैसे ऑपरेशंस भी आपके किए गए। भारतीय तटरक्षक बल ने अपने ट्विटर पर जो है ये जानकारी दी और इस प्रकार से इंडियन कोस्ट गार्ड की शौर्य और Japan की याशिमा शिप के द्वारा जो है इस ज्वाइंट ट्रेनिंग को 8 जनवरी से ही चलाया जा रहा है और 8 जनवरी से लेकर ये आपकी 12 जनवरी तक कंडक्ट हुई है, जिसमें मेनली मैरीटाइम पॉल्यूशन से हम कैसे कॉम्बैट कर सकें सी पर, इस पे इसकी इन्वॉल्वमेंट रही है और बेहतर तरीके से दोनों देशों की कोस्ट गार्ड के द्वारा आपका वर्क किया गया। हम सभी जानते हैं कि जो मैरीटाइम एनवायरनमेंट रहता है वहाँ पे सिक्योरिटी भी देखना पड़ता है, साथ ही साथ पॉल्यूशन से रिलेटेड भी कंसर्न होते हैं। इस कारण से इस प्रकार की एक्सरसाइज को करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लाभदायक है और इस प्रकार की एक्सरसाइज हमेशा होती भी रहनी चाहिए। बात करते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड की, जिसको हिंदी में भारतीय तटरक्षक बल कहते हैं। तो देखिए पहले तो इनका मोटो क्या है, वयम रक्षामा, यानी कि वी प्रोटेक्ट, हम प्रोटेक्टर हैं।
इनकी स्थापना अगस्त 1978 में की गई थी कोस्ट गार्ड एक्ट 1978 के द्वारा। ये फोर्थ लार्जेस्ट कोस्ट गार्ड है पूरे वर्ल्ड की। It has played a significant role in securing the Indian coast and enforcing regulation in the maritime zones of the India. हर साल एक फरवरी को इनका जो है रेजिंग डे मनाया जाता है। साथ ही साथ इनका हेडक्वार्टर आपके नई दिल्ली में है। इनका वर्क आपके search and rescue maritime law enforcement से रिलेटेड रहता है। 1971 का जो वॉर भारत पाकिस्तान के बीच हुआ था, उसके बाद से इनकी फॉर्मेशन की आपकी रिक्वायरमेंट होने लगी। भारत और Japan के बीच में बात करें तो बहुत सारे एक्सरसाइज हम दोनों देश कंडक्ट किया करते हैं, जिसमें exercise JIMEX, exercise Veer guardian, exercise Dharma guardian, exercise आपका मालाबार और एक और एक्सरसाइज है एक्सरसाइज शीन्यू मैत्री। ये एक्सरसाइज ये दोनों देश आपका कंडक्ट करते हैं। एक एक्सरसाइज और इसमें शामिल हो गई, एक्सरसाइज Sahyog Kaijin, जिसको आपको याद करना है क्योंकि ये सभी चीजें आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बड़ी ही इंपॉर्टेंट है। आप सभी defence aspirant SSB crack exam के written as well as well as online course में जुड़कर अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी करिए और वॉर एट टेन कोड का यूज करिए। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।